तो नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हमने अब चेक काट चुके हैं, मान लीजिए ये चेक हमें जिसे देना है वो पार्टी आउट ऑफ स्टेट है। मान लीजिए मैं शिमला में बैठा हूँ और पार्टी गोवा में है, तो हम क्या करेंगे, उसको कैसे देंगे पैसे? चेक देने तो जा नहीं सकते वहाँ पे, उसमें काफ़ी कॉस्टिंग आ जाएगी और इसको हम भेज नहीं सकते। भेजेंगे से तो काफ़ी टाइम लग जाएगा। अब हमें अर्जेंट उसको भेजना है पैसा, ठीक है, तो इसमें क्या करेंगे हम बिजनेस पर्पज़ के लिए चेक हमने भर दिया है, इसको हम रखेंगे साइड और हम लेंगे RTGS और NEFT form, ठीक है। तो ये कस्टमर है, कस्टमर की कॉपी है ये। ब्रांच यहाँ पे लिख देंगे हम अपने हिसाब से, तो यहाँ पे हम लिख देते हैं दिल्ली, ठीक है। दिल्ली की कोई सी भी ब्रांच बना देते हैं, जैसे मान लीजिए सीपी कनॉट प्लेस, ठीक है। डेट हम सोलह ही डालेंगे, सोलह एक दो हज़ार उन्नीस, ठीक है। बेस ब्रांच जहाँ पे हमारी ब्रांच है, ठीक है, Shimla, Shimla HP Himachal Pradesh, account number one two three four five six seven eight nine. जिसका अकाउंट है उसका नाम, यहाँ पे मेरा अकाउंट है तो यशवंत सिंह भंडारी, ठीक है। RTGS टू फेवरिंग हम किसके बैंक में कर रहे हैं, सामने वाले बैंक के को मान लेते हैं आईडीबीआई, ठीक है। ब्रांच गोवा में कोई सी भी मान लो, ठीक है। आईएफएससी कोड हम कैसे देखेंगे, तो एक आपको जनरल सी बात बताऊंगा। आईएफएससी कोड चेक के यहाँ पे भी लिखा होता है और हमें सामने वाली पार्टी का है तो हम उससे पूछ लेंगे, ठीक है। B O B bank of Baroda one two three four five जो भी है उसे। बेनिफिशरी अकाउंट, उसका अकाउंट नंबर पूछेंगे वन टू थ्री फोर फाइव यहाँ पे भी डाल देंगे। वो अकाउंट कौन सा है, क्रेडिट है, सेविंग है, करंट है, ठीक है। सेविंग है और करंट जो क्या कहते हैं उसमें चलता है बिजनेस में, और क्रेडिट मतलब लोन वाला है, ठीक है। बेनिफिशरी नेम, उसका हम नाम डाल देंगे, ठीक है, वो कौन है बंदा। अमाउंट ऑफ, ठीक है, अमाउंट यहाँ पे डाल देंगे हम बीस हज़ार रुपये, ठीक है। टोटल अमाउंट बीस हज़ार रुपये, और यहाँ पे लिख देंगे हम twenty thousand, twenty thousand only, ठीक है। क्लर्क कैशियर टेलर, ठीक है। चेक सब्जेक्ट टू रिलीज, ठीक है। ये तो हमने भर दिया यहाँ पे, ये हमारी कॉपी होगी। उसके बाद यहाँ पे दोबारा भरना पड़ेगा, ठीक है। बीस हज़ार रुपये ब्रांच हम डाल देंगे यहाँ पे, ठीक है, सीपी, और डेट हम डाल देंगे सोलह एक दो हज़ार उन्नीस, टाइम टू रिसिप्ट यहाँ पे वो भर देंगे, ठीक है। बेस ब्रांच हम दोबारा यहीं भर भरेंगे। हमारी इंफॉर्मेशन your account detail, हमारी जिससे हम पैसा कटवा रहे हैं, जो हमारा है, जो बंदा काम कर रहा है उसका अकाउंट डिटेल्स यहाँ पे मांगेगा। One two three four five, account holder का नाम, मेरा ही नाम आ जाएगा यहाँ पे। सामने वाली पार्टी का नाम I D B I डाल देते हैं। ब्रांच गोवा की है यहाँ पे दोबारा, I F C code one two three four five, ठीक है। Beneficiary account number, account number डाल देंगे one two three four five, ठीक है। यहाँ पे पूछ रहा है saving account, current account, C C O D, कैसा अकाउंट है वो सेलेक्ट कर लेंगे एक बारी हम, एक बारी को। बेनिफिशरी नेम, उसका नाम डाल देंगे, सामने वाली पार्टी का नाम। उसको मैसेज क्या देना है, हमारी फर्म का नाम देना है या क्या क्या देना है। क्यों? क्योंकि देखो अगर वो करंट अकाउंट होगा तो वहाँ पे जब वो अकाउंट में अपने चढ़ाएंगे बिजनेस बुक में, तो वहाँ पे नाम फ्लैश होना चाहिए, या फिर हम उसे इसकी कॉपी भेजेंगे कि हमने पैसे जमा करा दिए हैं और ये वाला है हमारा, इतने टाइम पे आई थी, तो उससे पता लगेगा। पता लगाने के लिए हम यहाँ पे अपनी फर्म का नाम लिख देंगे, तो कुछ भी लिख देंगे, ठीक है। यहाँ पे शॉप लिख देते हैं, ठीक है। अब ये चीज़ तो हमारी हो गई। यहाँ पे वर्ड में लिखना है हमें, ये हम भूल गए थे, ट्वेंटी थाउजेंड ओनली। तो जो RTGS होगी वो दो लाख से ऊपर होगी। यहाँ पे लिखा है RTGS amount should must be two lakhs above and दो लाख या दो लाख से ऊपर होगी RTGS, ठीक है। ये Neft करा रहे हैं हम यहाँ पे फॉर ऑफिस यूज ओनली, ये उनके लिए छोड़ देंगे। यहाँ पे देखिए चेक, तो हम चेक नंबर इसका डाल देंगे, चेक नंबर ये रहा, इसको हम यहीं पे उतार देंगे zero one nine zero eight six, ठीक है। अकाउंट नंबर डाल देंगे जिससे चेक काट रहा है, ठीक है। विथ ब्रांच का नाम डाल देंगे यहाँ पे, कस्टमर सिग्नेचर, तो हम यहाँ पे सिग्नेचर कर देंगे। और टेलीफोन नंबर ज़रूर डालें, अगर कोई गलती होती है वहाँ पे या किसी वजह से नहीं हो पाता तो ताकि आपको संपर्क कर सके। तो यहाँ पे हम one two three four five डाल देते हैं, ठीक है। पैन नंबर अगर पचास हज़ार से ऊपर है या दो लाख से ऊपर है तो वो रूल के हिसाब से रहेगा, इनकम टैक्स के रूल के हिसाब से पैन नंबर डाल देंगे हम यहाँ पे। कुल मिला करके हो चुका है। तो Neft के लिए आपको इसके साथ चेक अटैच करना पड़ेगा, क्यों? ताकि उसको एक प्रूफ रहे कि हाँ बंदा ये इस चीज़ से करना है करके। ये कॉपी आपको दे देंगे बैंक मैनेजर, ये बैंक जो भी कर रहा है वहाँ पे, ये कॉपी आपको स्टैम्प लगा के दी दी जाएगी और ये वो खुद रख लेंगे, ठीक है। इस बिहाफ पे वो सामने वाली पार्टी के अकाउंट में पैसे डालेंगे और ये आपकी इन्फॉर्मेशन है। आपको ये वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइएगा मेरे को।